हलो डियर इस्टुएंट्स आज हम बी-सी करंड मेजरमेंट के बारे में स्टेडी करेंगे उसके लिए इंस्टुमेंट है बी-सी एमिटर सब्जेक्ट कोड आई-2-0-1 दिखें इस डाइग्राम में एक एमिटर दिखाया गया है और इसका सर्किट डाइग्राम दिखाया गया है इसमें एक गैलन मेटर है प्यम-म्सी टाइप जिसका इंटरनल रिस्टेंस आरेम है और इस गैलन मेटर इस फुल स्केल डिफ्लेक्शन करेंट आई-FSD है जो की ज़्यादा से ज़्यादा करेंट इस गैलन मेटर में या प्यम-म्सी मेटर में पास की जा सकती है माल लिजे आपको करेंट जो है आई-वैल्यू का मेजर करना है तो आई-वैल्यू आई-FSD से ज़्यादा हो सकती है इसलिए एक पैरलल में अपने एक रेजिस्टेंस आरेशेच लगा देते हैं जिससे की एक अगर चर्कित डिजाइन में आरेशेच जो वैल्यू है वह अपन वो अन्नोन है इसकी वैल्यू अगर फाइंड कर सकते हैं तो अपन आई-करंट मेजर करने के लिए अपन एक एमिटर डिजाइन कर सकते हैं चूकि आई-फेसदी फुल-स्केल करंट है यह सर्विशेच नह पैलल रिजिस्टेंज में आपन जानते हैं कि वोल्टेज जो है बराबर होते हैं और इसी एक्वेशन को आपन लिख लें तो देखिए यह अपने लिख लिया ISH into RSH equal to IFSD into Rm parallel circuit है इसलिए voltage बराबर होगा और total current अपन लिख सकते हैं I sh plus I f s d और इसमें देखिए I sh को जो है अपन की value इस equation से इसमें रख सकते हैं तो I sh की जगे अपन ने लिख दिया I minus I f s d into R sh equal to I f s d into R m इसमें देखिए I f s d को मैं इदर नीचे transfer कर देता हूँ तो यहाँ पर minus 1 हो जाएगा यह बन गया I upon I f s d इस quantity को मैं M लिख सकता हूँ जो की एक multiplying factor है I upon I f s d जिसको मैंने M लिख दिया और इस term को right side में denominator में transfer कर दिया जिससे की अपन को R s s जो की unknown resistance है उसकी value मिल गई R m upon M minus 1 जहाँ पर एक M multiply factor तो इस तरह से अपन R s s की value को calculate कर सकता है तो जब R s s की value अपन को मिल जाएगी तो अपन total current I जो है इस emitter से major कर सकेंगे देखिए I जब अपन current pass करेंगे तो emitter में I f s d या galometer में I f s d current flow होगी meter जो है full scale deflection current देगा तो इस meter की marking open I के हिसाब से जो है marking कर लेंगे तो ये meter I range का emitter बन जाए अब चूंकि देखिए इसमें ये circuit linear है तो I और I f s d में एक linear relationship है तो I range का ये emitter बन जाए जिससे कि अपन I range की current को अपन नाप सकते हैं जब I current flow करवाएंगे तो meter full scale deflection देगा और वहाँ पे अपन I range को mark कर लेंगे और बाखी की range को अपन equally divide कर लेंगे तो ये emitter बन जाएगा जो की I range का अपन जिस range का भी design करना चाहते है तो इस तरह से अपन DC current मेजर कर सकते हैं किसी भी designed emitter से तो इस lecture को अपन यहीं conclude करते हैं थैंक यू